अगर तुमने उसका क्लैमेस करेक्ट्ली गैस किया ना तो मैं सारी फिल्मों का राइट्स तुमें दे दूँगा आपके कहानी क्या होगी मुझे पता है सर मैं सुनाओं क्या बंजर जमीन हीरो एक किसान है और उसके साथ उसके कुछ फटीचर साथ हमेशा रो रो रोने वाली रो थड़ी हीरो और एक खामोश पाप चुटकी भर प्यार और सॉल्ट पेपर के तरह तकलीफ है ऐसी कहानी कई फिल्मों में आ चुकी है सर चुट है सुनाए अपनी काने मैं तो सुनो जब बात लव इस्टोरी की करते हैं या तो हैपी अंडिंग होती है या से एंडिंग होती है इसके अलावा और ऑर क्या हो सकते है बता एक तो तो तेरे नाम की तरह सेड अडिंग वाली और एक एंडिंग कैसे इशारे क्यों कर रहा है बोटा ठरकी तो नहीं हो गया एक गाव में ना एक ब्यूटिफुल गर्ल होती है बहुत ही सुन्दर सी लड़की मैं जो कहने वाली हूँ वो बात आपको गलत लग सकती है लेकिन आपके क्लास में पढ़ाने का स्टाइल मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे घुमा फिराकर बोलने की आदत नहीं है मुझे डिरेक्टली कहना पसंद है जब मैं सुबह उठती हूँ तो आपकी फोटो देखती हूँ भगवान की नहीं रात को सोने के बाद मेरे सपनों में भी सिर्फ आपाते हैं सब मुझे कह रहे थे आई यू माड लेकिन उ समाज कुछ भी कहें आई डोंट केर मैं तो आपके बेगेर बिल्कुल भी नहीं रह सकती है आई लव यू आई रिली लव यू प्लीज मुझे एक्सेप्प कीजिए ना तहीं दूर भाग कर चले जाते हैं जाते हैं तरह बस पास है वो मेरा है अगर वो मुझे नहीं दिया तो मैं तरी जान ले लूंगा जो चिल आरहे हो बहार दाकर प्रेक्टिस करो हमें यह डिस्ट्रब हो रहा है जाओ हम रिजल्ट बाद में बताएंगे बहार रुकिए ओके अगे सर थांक यू डड़की पसान आई ना नेक्स्ट कॉम्पटिटर्स सितापुर से नमस्कार सर अरे मेरा हिलमेट नमस्कार सर सुन दस सिर्वाले रावन देखो तुम मॉडली बनोगी और हिरोइन बनोगी आई स्वेर है में में अंडर्स्टें यार इसे देखो कितने कंपनी का ओफर से इसके पास बड़ी बड़ी मॉडल बनेंगी है लोग घ्यान देंगे लिक्रम सेंग गबर सिंग चित्रा येस कटपा आप सब लोग सेलेक्ट नहीं हुए हैं आप लोग यहां से जा सकते हैं बेटर लग नेक्स टाइम जैबद्र मीर बद्र मेरे आने से यह आसमान फट जाता है धरती कांप जाती है यह जाने दो समझों कि तुम आसमानों की बुलंदियों को चूने वाली हो क्यालन्डर में बड़े-बड़े होडिंग्स पर हार चखा तुम्हारी फोटो होगी हां फोर लुक्स फूर किलिक्स बस सौरी यह बबी शाट रस में फोटो शूट करेंगे तुम बड़ी कमदी की अमबैश्डर बनुगी हां नो थैंक्स अलो यह क्या है रहा तो मेरा फो करना भूलना नहीं बहुत आके जाएगी हां निया है हाई बीवडी वान मिनिट जब में स्टेज पर राम की एक्टिंग कर रहा था ऐसा लगा साक्षा स्री राम मेरे अंदर समाग है इस बार भी सलेक नहीं हुई सर एक्स्क्यूसमी सर एक मिनिट ओ प्रपोस करने मारी अचा ठीक है सर लेट हो रहा है मैं चलता हूं ओके बाए तो बोलो सर वो मैं सलेक्ट नहीं हुई ना तो क्या आप मुझे रीजन बता सकते हैं तुम सलेक्ट हो सकती थी इन फैक्ट तुम्हारे माबाप ने तुम्हें बहुत प्यार से पाल पोस कर बढ़ा किया है तुम्ह मैं एक्टिंग कर रही हूं ऐसा सोच कर एक्टिंग करती हो that is the problem सब मैं कुछ समझी नहीं तुम्हारी एक्टिंग में लाइफ बिलकुल नहीं थी उसमें जान नहीं थी अभी ने करना मतलब है पूरी तरह से उस पर कॉंसंट्रेट करना गैरेक्टर में इन्वाल्व हो जा है इन फेक्ट तुम्हें तुम्चित्रा हो ये बात पूरी तरह से भूल जानी चाहिए लिव दी मॉमंट लिव इन दी एक्ट इविश यू अल दी बेस्ट थांक्यू सूर्ण इन्वाल्वमेंट कह रहे थे मैंने कितनी फील के साथ act किया था समझी नहीं आया था किसी को सुलेमान अबू आगया ना रहमतुला कि दर है अबू वो ट्रेन के नीचे छुपा हुआ है अच्छा रावर के लंका वे बॉंब फिट करने जा रहा है उसके बाद वो सिधे वॉल्ट रेट सेंटर को उड़ाने वोला है उसामा का फोन आया था क्या नहीं अबू अरे सुलेमान वो सामा का निया नंबर है अब जनी से पोन करके उसे साम कर समझा है अरे सामा आपका भेजा हुआ रोकेट रेडी है आपके कहते हैं रोकेट का लांज कर दूंगा ओके भाई ओके बाई सुलेमान एक मिरूट मर्ते वक्त वाके पिल्ड़ देना जरूरी है अबू अबू अवाह हमारे पास बूम है पक्राओ कहां कहा रखना है अबू ठोटल 40 बूम है चार ठीस बूम उप इलियोंगता है दो बूम इस्टिस दूम को नहीं और एक तर्टी में है करना है लड़की पड़ी मस्त है इसकी कमर में रिबान देते हैं यह बैचारी यड़की बेवजय मारी जाएगी इसके चेरा दिख्टर ऐसा लगता कि इसके बच्चे होने तो शादी भी नहीं हुई यह लगता है अबू पच्च्चा पैदा करने के लिए शादी ज़रूरी ह क्या भू गंट्रूर्ड अंथ हां मरती है तो मर्दे दो हमें अपना टागेट पूरा करना है बास है है क्या कर रही है क्या है अलो मिस्स भवानी सिस्टर वाट इस लफड़ा है अपनिंग कंदी नाली की कीड़ों तुम लोग मेरे बारे में जानते नहीं हो यह भवानी किसी भी लफड़े में नहीं पड़ती और अगर पढ़ गई तो किसी को जिंदा नहीं छोड़ती एई यह ना मेरा गाउ है मैं बोलती हूं तो आदमी सुन्न हो जाता है और मारती हूं तो सीधा पूपर चला जाता है आप लोगों को पता ही नहीं कि क्या हो रहा है आप लोग यहां खड़े होकर बस चैन की सांस ले रहे हैं तो उसका शेम मुझे जाता है यह दोनों टेररिस्ट हैं सीधी तरहे तुम लोगों के पास जित्ते भी बॉम है ना उन्हें यहां रखो और चलते बनो नहीं तो तुम लोगों के कप्ड़े उतरवाकर तुम्हें नंगा तोड़ा दूगी हमारे पास कोई बॉम नहीं है यह दोखो चेक कर लो अरे चेक कर लो और रहें करेगा करेंगा आयम सर्चिंग इस बैग इंसाइड बॉम तो नहीं है और प्रैंडी का पॉटल है लेलू क्या आज का खोटा पुरा हो जाए इसके बेल्ट में भी बॉम है चेक कीजिए यह इसका फोन चेक करो उसने उसामा को कॉल लगाया था उसामा को नर्ग में काई साल हो ठाइक शोले है कि मैं तृज्दिवाग इंगों मुझाणी बास बासागी जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी बठावन कोरेगाँ somewhat कारी गणी हमारी हान मत्कारी जलो प्रीके मागल मस रंट ंटस मिनvos Combatatheeeeam पुकारी मट कारी हाठना ब से बोस बोस को सकता है चलो आज़ा कि अन बैट बे ठेहर बुच्छोछ पूता रहता है नमस्ते, वो कहें कि काफी देर से हम बोर हो रहे थे, इसलिए तुम भी कमाल की एक्टिंग करती हो, तुम भी मदिकेरी जा रही हो क्या, हम भी कुछ काम के सिलसिले में, वहीं मदिकेरी ही जा रहे हैं, आप लोगों ने बहुत कमाल की आक्टिंग की, मैं तो वो सब सच समझ पेठी, इसलिए थोड़ी टेंशन में ओवर रियाइक करने लगी, बस इतना ही, बाइद अवे मेरा नम चित्रा है, ओ बाइशाब, जल्दी बाड़ी जाए गाड़ी निकलने वाली है, जल्बे, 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 मॉडन सान लग रहा ही है, ए, गदेला बिल गया, असो पापा, ये जो एड़्यस हों आपा, इसी घर ना? यह यहाँ और यह यहाँ है एक्षर्स रेडी हो रही है शायब कोई शूट वगेरा होगा थोड़ा नहाद हो भी लेती तो अच्छा रहता है हाँ जो जो यहाँ अपिछे वह है प्रिफोड़ा लिए और पॉटव्ण को मैं तुम्हारे जितने हो गई है यार अकेली क्यों आई बारिश होवी जिस्तुम्हार यह नहीं देख न घ्रक्रण बड़ी होगी और देखो तुमने ये चेहरे पर कितना पेंट लगा रखा ए पेंटिंग कर देखो पेंटिंग करती है ये वोरक्शॉप में बैने तो क्या क्या पेंट्स यूज किये और मेरे स्टोक्स तो सुलेमान साइड I am so proud of you वो लो कॉन है यह इदर आओ तुम लग इदर आओ सबस्ट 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 इदर आओ Who are your people? इदर आओ यहां क्यों आए है आव आओ नमस्ते सबस्ट इससे मिलना है चंदर शेखर हंडे आप ही है तो सर हम सब फोटोग्राफर्स है अगले महीने रेल फोटोग्राफी का कॉंपटिशन है सर जो उसमें जीतेगा उसे एक साल का फोटोशुट का कॉंट्रैक्ट मिलेगा सर पूरे इंडिया में बेस्ट एनलोग फोटोग्राफर कॉन है चेक करने पर आप ही का नाम मिला सर और तो और आप हमारे शहर से भी है आपके मदद से हमारा करियर बन जाएगा इसलिए हम लोग शहर से यहां जनी आए जनशीकर हांडी को मरे वे काफी साल लो गए तो प्रप्रम्र है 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 सर हंडे सर और इसकी माँ है यह ऐसे सर हंडे जी और टेटी वह इस प्रेंट ते उन्हें कुछ प्रोबलम आई को उन्हों ले डैडी से पचीश खाग रुपए कर दे लिया था है स्थिर वुशी की रिकवरी के लिए मैं आया था सर यह भगवान अब मैं क्या gentleman leave फिर छोड़िया सर् मुझे प्रोपटि या फिर आपकी लड़की को एई जुगोड एक एक लुदेरी दुवा खेटुवा को समझते का तुबलो समझते का तुमलो पाइं यो ठाग लड़ी बास्केट्स सर्फ जाय बिस्किट मिचले ज़ें सर् लेकिन मेरी सुनता ही काओ ना देख लिया ना बंडे भर गया अए तो चित्रा जल्दी से मेरी डबल बैरेल गन लेकरा आना जल्दी लाओ भागो यह से अजाते हैं नीक्त लड़के बड़ो से ढंग से बात करना में याता हीने किया यार इतनी दूर करियर बनानी के लिया है यहां पता चला कि हंडे मर गया रोग जाए इस टॉट जाए इस टॉट जाए इस टॉट जाए यह तो फोटो क्यों खीच रहे हैं आप भी तो एक्रस हो ना तो पेंटिंग क्यों करती हो क्या चोड़िये आप सब के लिए एक गर नियूज है क्या है हांडे नहीं मरा है जिससे तुम लोग मिले थे वो मेरे पापा है चेंडर शेकर हांडे उन्हें किसी तरह कंवेंस कर लूगी बदले में तुम लोगों को भी मेरी एक छोड़ी से हेल्प करनी होगी तुम्हारे साथ खड़ा के भीक मंगना होगा क्या आप कहिए ना हम कुछ भी करेंगे तुम लोगों को दस साल का थेटर एक्सपीरेंस है तुम्हें मुझे एक्टिंग सिखानी होगी एक्टिंग को एक्टिंग समझ रही है चल फायदा उठाते हैं ओके अरे नहीं हार आज मेरी दोनों आखे फड़क रही है तो क्या समझू डील या नो डील आप डील एक्टिंगी जीतेगी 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 ज प्लीज यहाँ डिसिप्लिन से रहना होगा अगर मस्ती मज़ा करनी है तो फिर ओके यह कह रहे है इसलिए चांस दे रहा हूँ ओके सेथ जूली से कहो कि इनके रहने के अंज़ाम कर दे थाक्यू सेथ पान नमान मैं तेरा महमान उंगली दी नहीं के सीधा आथ पकड़ने आजाते हैं बेशार में येस जूली जूली हाँ पापरिजे चानी हूँ हाँ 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 हेलो हाँ हेलो हाँ दे दे जञो पुलाए आपने मुझे बुलाया को यह यह लोक कौन है आपने मुझे बेचने वाल Whenever बेचने वाला उने नहीं ग्या परिभम बॉस बहुत हुँआ ऑ Conte पर चूली पर उस केस्ट हाउस में बैट आन ऑलो केष दैराउस में ले identities हैं ओके ओके आये मेरे साथ तो देखो वहां दूर जो तलाब दिख रहा है ना वहां विरपन रोज नहाने आता था क्यों तूसकी पीट घिसता था क्या जंबल बहुत खतरनाक लग रहा है लेकिन मैं बिल्कुल नहीं डह रहा हूं अबे चुप-चाप चलना हूं जूली मु जय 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 बवानी जय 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 क्या कर रहा था वहां पर सो तुम लोग यहां नहीं हो न इसलिए यह बारें में नहीं जानते न अरे पूरी जी ए Hey वहां तो कोई नहीं है वह बढ़ा जा रहा है वहां तो शूशी का मंढीर है लेफ्ट परे क्या पागल है यार किससे बात है ना गज़ ऑर रहा है और कि दॉशा हुँए अचलो चलो कि ए अच्छ फिर से बीच रास्ते में सूई हुई है मरने के बाद भी चिपकने की आदत महीं गयी तेरी चम्पली भी कौलकी तरह टूनुरत करता हूँ अभी अघ्क governor तो क्वेट थी पर य tama पी देगी क्षणय दिरेज़ करनें थीजत राधाइ। वह दिखाई दे रहा है। तुम्हारा गेस्टाउस है। वहा थाला मैं नहीं जाता। इटिस आउड़न परमायजरीि। आपी लुक जाईए। तो ही ले चला है, मैं नहीं आऊँगा, लेकिन क्यों मेरे भाई, पिछले पुनम की रात को, पक पुनम नाम की लड़की का, चार लोगों ने मिलकर, चार बार रेप किया, फिर उसे माल डाला, उसमें से दिखने में, तुम्हारी जे सदा, ये पागल होगे है, या ना या, मै जो दोस्त, आहां से पराबर है, चलो, हाँ, मैं मुझे रहे ला, चलो, हाँ, हाँ हवा हhouा का अ मूपकाल आ तक हने की नियुक्त लोह कोई मेरे साथ एसा परेता है ना मेरे साथ एसा जा इसे ना हमारे काउं में फ्राइंक कहते हैं ठीक है ठीक है कल सुबेल सब टाइम पर आजाना जाना जाना यहां इतना संदाटा क्यों है सब किसम मरतों नहीं गए चुप कर भे चुप रहना मतलब तुझे सुनाई दे रहा है कि अब में बहुत कर मर जाओंगा नमस्ति सार गोड तुमसे वाग है साथ में क्या लायो जानवर को भागाने वाली छड़ी आमडलब तुमसे लुदूसेशन आप है यहा है वो इट प्रोग्राफिय सिख और शिकार पर यहा है पर जो एपने अस्तरश अस्तरा है एक तो यहा है नहीं आप एक प्रिशु करना आप, प्रिश दो अखिए विप प्रिशन नहीं को आप तक तुम ने जितने भी ठीनिवी फोटो शी लिखायो अनमें से सबसे अच के लिए किजी जी थी Manual mode Shutter Speed on 200 per second aperture F11 ISO 320 temperature 6000 Kelvin filter used ND2 focal length is 85 mm time when this image was clicked is approximately 3 p.m. so it's like sunlight in 120 degrees angle unsaturation 27% image stabilization off exposure composition is minus 1 no foreground depth pump the contrast is plus 20% is that all? hmm ab dina dhamag lagai koi bhi kaam karo ge so yehi ho ga hmm 60% photography and 40% processing mere processing I click pictures for perfection not for awards puruskar joh hai woh chehra nahin loogun ka ka kaam dekkar diya jata hai yaar teri photo dekkar hiya teri chaddi ka kalder hii bata tega keep it with you how about you? stop coughing will you? sir merina latest modern future photography hai a selfie khachak hmm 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 what's all this nonsense? hmm bullshit sir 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 you need to feel it sir come on let's take a selfie ah khachak hmm hmm keep a safe distance will you? hmm hmm how about you? sir to capture the place we call it as landscape photography hmm and the cameras that will be used for the sake are these hmm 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 he will develop right? hmm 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 he is not a fair heavens is like that youан hmm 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 चूली, दिदी, मैं आ गया. अरे ये कैसा नमून है, अमेरे बीच में गूच जाता है. ये मेरा बॉडी गार्ड है, ये हमेशा मेरे साथ रहता है. मुह में आ गया, यार. तो निकाल ले, मुझे बारा ना, इसे मैं भी दिखाऊंगा अभी. वैसे, शहर में कितनी सारी IT कामपनीज हैं, वहां आराम से काम करने की बचा है, क्ये फोरोग्राफिक यू करने लगे तो? IT का काम, आराम का है, द्रिश. अलाम बजने से पहले आँख खुलनी चाहिए, भगवान का मूँ देखने से पहले, खुद का मूँ देखना चाहिए, धूरा नहा के आदा खाना खाके, ट्राफिक का टौशा बर्दाश करने के बाद, कैव या बस से ओफिस आन टाइम पहुँच भी गया है, तो लिफ्ट हमेशा भीजी रहने वाले सिस्टेम एड्मिन को कॉल करके इशो फिक्स करने तक बारा बज जाते हैं, फिर काम करने के लिए लॉगिंग करने जाते हैं, तो अन्नो नमर से कॉल आ जाता है, कॉल उठाने पर, सर क्रेडिट कार्ड, सर लोन, सर प्रॉपर्टी, इन सब को करने जाओ तो कलीक सा जाते हैं, फिर गड़े मुर्दे से लेकर आसमान की उचाई तक जाकर वापस आने तक दो बज जाते हैं, अब खाना खाने के बाद नीन आना तो लाजमिये उससे बचने के लिए इंटरनेट पे जाते हैं, ओनलाइन शॉपिंग, सोशल मीडिया के मै जाते हैं, तब ही बगलवाई लड़की देखती हैं, और बोलती है, इफ यू फ्री, मेरे साथ कॉफी पीने चलोगे क्या, उसके साथ कॉफी पी के आते हैं, साड़े चार बज जाते हैं, और फिर उसके बाद मैनेजर के साथ डिसकुशन, टीम, मीटिंग, फन अक्टिवि पता है, ये फिल होता है, यार हम ये जॉब कर ही क्यू रहे हैं, इसके बजाए, चाहे सुख हो या दूख हो, रिस्पेक्ट मिले या ना मिले, जो आपका पसंदीदा काम हो, जिसमें आपका मन लगे करो, एक ना एक दिन, आपका टाइम जरूर आएगा, आईटी की पढ़ एका दिदी दो जर्म इपाए खोए ऐधी तु मेरी साथ आओ, ते रहास बाड़ किलो मेरा हात पकड़ो पराइब। वाव, अमेजिंग, सूपर, काय का सूपर, नीचे गिरियना है, तो सीधा उपर, लगता है तू लाइप में कभी पॉजिटिव सोचेगा ही नहीं, चूली, दे दे, यार, चारो और कोहरा फैला हुआ है, खोडों खीच के कोई फायदा नहीं है, वैसे उसे एक्टिंग सीखनी है, चल, चल के मजे लेते हैं, यह अच्छा एडिया है, यहां से कितना अच्छा दिख रहा है ना, चित्रा, एक्टिंग क्लास, भाईया, मुझे भी एक्टर बनने का बहुत चौक है, मुझे सिखाईये ना, क्रीम, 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 आइस क्रीम, एक्टिंग क्लास, शुरू होती है, देखिए, इस दुनिया में जो भी है, हम चाहे जो भी हो, लेकिन मैं तुम्हारा गुरू हूँ, और तुम लोग मेरे सिश्य हो, कला जो है, वो किसी के बा फेक रहा है, अब चुकि हम सब मित्ती से बने हैं इसलिए, तुम लोगों को मूर्ती बनाने के लिए, अच्छे से कूटना पड़ेगा, ऐसे, मैं भी कुछ बन पाओगे, सबसे पहले, मुख, मूत्र, मुख, पात्र बनना होगा, दूसरा नमबर, इला, शीला, मतलब चाल धाल और बोल, तीसरा जो है, पर इस ठिती अनुसार अभी नहीं करना है, देदी, मुझी भी समझ में नहीं आ रहा है, अरे, उसे मोनो आक्टिंग, टायलोग डिलिवरी, सिचुएशन आक्टिंग कहते हैं, बस, ओ, ओ, ओके, डन, अब मेरे सभी शिष्ये, मुख्य पात्र अब इने प्रारम्ब करने जा रहे हैं, जैसे सब कुछ समझ में आ जाए, तो आक्टिंग मेरे साथ शामीर हो जाना है, जैसे आपकी अग्या गुरूजी, नेगर्टि, हाँ, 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 शिखाओ इने, छीख है, अब तुम लोग जा सकते हो, चलो भई, आजाओ, मैं सब सब को सिखाऊंगा अचे से, सब को स्टार बढाऊंगा, जो ही आस्तरी क्रेर ने, अजाओ, तु फ्लाश पैक, हांडे कैमरा बनाने का तरीका, सबसे पहले हांडे नाम के दो अंडे चलहा कर उबलते समय किसी तरह उचल के पकड़ के और पसीना होने से थोड़ी तंदुस्ते की रक्षा करता है, लाइफ बोई है जहां, तंदुस्ती है तुछा रहाएँ, लाइफ बोई लाइफ बॉई बढलीला विल लुक लाइक शकीला हांदी जैसा कैमरा कहीं नहीं, मिलेगा बंसब फोटोग्राफी विद बैटरी डमी इंटर इंसाइड अ पिर्यमिड तो टेक फोटो अफ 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 लॉट अफ लॉट टाइम आफटर पासिंग सो मैनी गली फाउड अफ अफ यह फॉटो ले ले लेता हूँ यह बच्चा ममी का है इस नॉट ओड्वनरी कैमरा इस अटे कैमरा चाहें आप उसकी तरह लेकिन आप देखेंगी संतूर ममी की तरह हैंडी कैमरा पिरामिड ममी को भी संतूर ममी जैसा बनाए अफ थाई फर्स क्लास सब लोगों ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है शुभम बाईया क्लिकर अच्छी एक्टिंग के फोटो भी दो लेनी है नेगेटिव मैंना एक भूत की कहानी सुनाती हूं ज्यान से सुनना भूत की कानी चारों तरह अंधिरा था सिर्फ एक ही जीव थी ठीक है उस पे पांच दोस सफर कर रहे थे कहीं दूर से पूँ एक कि देखी आवाज आई मुझे टोड़ लग रहे हैं आपको चारों दोस तहां से दो हुआ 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 है इतरा क्या हुआ वह तुझे कुछ देना है इसे क्यों निकाला लग गई ना वाट अरे बापर है पतारी निकाले फोटो आय भी या नहीं एक मिनट है इसमें तो फोटो नजर नहीं आ रहे है हुआ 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 सारे बकवास है असल मैं ही बेवकूफ हुआ वरी डिसपॉइंटिंग शर्मानी चाहिए कितने फोटोस कितनी रील्स को वेस्स किया है तुम लोगों ने वेल्यों फोटोग्रफी हाथ में डिसल कैमरा पकड़ कर करके उनमें से पैस फोटोस पिक करके खुद को पैस फोटोग्रफर नहीं समलना चाहिए रील्स फोटोग्रफी का मतलब इस लाइक वर्स लाव हमारा पहले प्यार जैसा एक लड़की हमारे घर हमारे दिल में आएगी सोच कर उसके लिए रुकना एंडेन तो बिल्ड रियल रिलेशनशिप उनके घर जाकर उनका हात मांगना हमारे जमाने में होता था उसकी तरह है यह रील फोटोग्रफी तुम लोग की तरह नहीं है दस लोगों को प्रभोस करना पांच लोगों को साथ में रखना उनमें से एक को चुनना और फिर उसे जबरदस्ति अपने जैसा बनाना बाद में शाधी बगरे करना वह भी ज़रत पड़ी तो यह है डिशनल फोटोग्रफी दाट्स नॉट रील फोटोग्रफी अबाउंट इट हैस इस ओन वैल्यू उधारन के तौर पर कहा जाए तो चैनी की मार खाने के बाद ही एक पत्थर मूर्ती बनती है राइट ब्रश और पेंट के कई लेप स्टोक से एक अच्छी पेंटिंग बनती है उसी तरह एक अच्छी फोटोज जैसे कैप्सेर करो एक अच्छी फोटोग्रफी एक अच्छ करते हैं राइट यह सुर्यास्त है ना उसकी खुबसूर्ती सिर्फ कुछी पल रहती है उस मोमेंट को कैप्चर करना होगा और टास्क गोगेट जाओ फेच अच्छ कल की जनरेशन में कालाकारी नाम के चीजी में अच्छी नेचर ब्यूटी वह सब कुछ देखोंगी तभ मेरे साथ जा रहा है ओ अच्छा अठीक है चलती हूं हां क्या हुआ फिर से मोशन जाग गए क्या नहीं बेटा बहुत खुशी होती है बेटा कि पेंटिंग के लिए तुम्हारी जो शद्धा और लगन है उसको देखकर मेरा दिल खुशी से बढ़ जाता है यह यह दिवार है ना इसपर तभारारी प्वचा लिए था यह प्लावर बहुत बढ़ा साफना थो अब क्या है मेरे अवार्च फोटो इस दीवार पर दिखने चाहिए बहुत बेटा बहुत जल्दी दिखेंगे आपको इसलिए तो मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ अहां मैं ह। जाओ बेटा जाओ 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 हुआ समल कर जाना हां हां चंदू खमसे का माच तो अपना जब तब छोड़ कर खाना ठंड़ होने से पहले खाले ना ऐधे भाई सब्सक्राइब कर दोड़े हैं संसेट दूड़ने हैं संसेट होने तक क्या करेंगे यार हाँ यह मेरे अंकल का घर है हम बहाँ जा कर टाइम स्पेंड कर सकते हैं चलेगा हमें एक्टिंगी क्लास में ले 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 जलो आओ आज मैं तुम्हारा एक्टिंग गुरू हूँ तुम्हारी सेकंड प्रेंडिंग क्लास डायलोग डिलिवरी चलो स्टार्ट करते हैं यह बताओ तुम्हारा बेस डायलोग सीन किस फिल्म का है मुझे कुछ कहना है ओ ओ कि देखते हैं शुरू करो आप एलो फिल्म में नंदनी का रोल नहीं प्रीतम का रोल करके दिखाओ आप ओके तुम्हारी ये याने ये रिमज़म ब्रसाद। तुम्हारी हसी, तुम्हारी जुलफे। तुम्हारी आवाज, तुम्हारी अदाइं उस घड़ी की आवाज। और उस देवदास फिल्म के डायलॉक्स जो है... वो मेरे अंदर इस तरह से घुल चुके हैं कि मैं अपने आप को भूल चुकी हूँ इसे सूपर कहने से पहले एक बार मुझे भी देख लो मेरे जूते निकाल करके बोल रहा हूँ मैं जिसका सर कुचल रहा हूँ न वो उस हांडे का सर है समझ गए न यह हांडे संडे मंडे सब अक्वास है टाइगर या सलमान जैसा शर्ट पहन कर कोई स्तार नहीं बन जाता मेरे जैसा भी पहनो ना मैंने कोई घटिया कपड़े पहने है क्या अब तक शराफत से ही पेश आ रहा था तुम लोगों नहीं मुझे गुस्ता दिलाया है बस हो गया तुम लोगों को अच्छा लगया बूरा मुझे किसी की परवा नहीं है ये शेट और चड़ी पी उतार दूगा बाबरे मेरा तुम से कोई बतला नहीं है इस टिशर्ट पर मैचिंग चड़ी लेने की सोच रहा था मैडम मैंने ये शेट दो लोग के लिए पहनी है एक मेरे लिए एक मेरी इजद बचाने के लिए दूसरी मेरी मोहबत और मेरी जान के लिए अब बस बहुत हो गया इतना काफी है शान के चार बजे से लाइफ कर देना भूलना नहीं मैडम तुम्हारे पहर का है पहर का है मेरे बाई अ क्या पफोर्मेंस थी यार इसकी माखिश मैं भी पेन क्लब का प्रेस ने तेरे जैसा कलाकार मिला बहुत ही मिश्किली मेरे भाई इसकी जात का अगर में तेरे साथ एक सेल्पी भी नहीं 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 आजा ज़रा इस्माइल कर अवे कोई अच्छा सा एक्स्प्रेशन दे आर शाम को लाइब चार बजे जल्दियो सूरज रदने से पदे फोटो निक यार तो पता ही हंडे तेरे काम से बहुत खुश है इसलिए तु ही मेरे कैमरे से फोटो निकाल ले ओके एही है सही है मेरे से ले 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 हाई ब्यूटी सच कहूं तो राज से मुझे नीन नहीं आ रही है दिल तुम्हें बार-बार याद कर रहा है कौन बोल रहा है है चित्रा और मैं रिक्की हूं अपना नंबर सेव किया था देखो मेरे पास एक सॉलिड खबर है तो हम सुनोगी तो फिदा हो जाओगी एक फेमोस एड एजनसी में तुम्हारी फोटो सेलेक्ट हुई है वो भी 50 लोगों में से अगर तुम थोड़ा सा एड्जस कर लोगी हालो आपको मेरी फोटो कहां से मिली मैंने अपसे उसी दिन कहा था कि मैं उस टाइप की लड़की नहीं हूं मैं इंडस्ट्री में पैसों के लिए नहीं आना चाहती हूं तो खुद को बहुत ज़्यादा खुबसूरत समझती है क्या तेरी तरह एटिटूट करने वाले और सब कंप्रोमाइज करकर आगर बढ़े हैं तुने वह मौका भी खो दिया अगर सच कहूं तो तो कभी हेरोइन नहीं बनेगी और हेरोइन बन भी गई ना तो कोई तेरी फिल्में नहीं नहीं देखेगा ओकी जश शुट अप बाप रे फोटो नजर नहीं आ रहे हैं चड़ी देखकर डर भी लग रहा है अब चुपकर ना आज अपनी सॉलिड लगने वाली है अब क्या करें यार अरे छोड़ने यार अरे छोड़ने यारे अरे रहे है है राइट धोका बहुत बुरा होता है कर देखकर ज़िए करना उस से भी कि वह रहा है। अबरी इवर्टड़गरफ विल अब शूड़ने ट्रीश उनीक फ्रेमिंग थिजेशन पर अंपॉजिशन और श्था एक तरुश्व जो फोटो जगी वा इस नियुक रिख वायर किसी एक अढमी ने ली आधे आधे लेगें आप तोल इस बिफोर, आप तेल गयां पॉटॉग्राफिफ इस अर्ट वोई कला है इस दो फिडल विद विद इट वायर आधे है वो सकता है नेगेटिव दोते वख जुली से मिस्टेक हो गई हो राइ टेकिं दम फिर्स्ट मिस्टर अब टास्क अब तोड़े इस कंड़ फोटोग्रफी संदगी एक सफर है उसमें खुशिया होती है और दुख भी होता है तुम लोगों को एक बहुत दुख से भरा वोमन्ट कैप्चर करना होगा जस्त बन मोमन्ट इस तो वे ख्लिक्ट एमोशन एस तो इस ताम यौल विल नोट गो तोगाधर तुम सब लोग अलग अलग जाओगे डोंट ट्रेवल इन हर्ट माइंड एमोशन इमोशन ही चाहिए ना सार यह दिखिया इमोशन इमोशन और एक और इमोशन हमेशा ठूसते रहना और बाहर जैसा शरीर बनाना और नेक्स जनिशेट फोटोग्राफर कह कर बेकार में वहां घूमना फोटोग्राफी नहीं होती इमोशन क्लिक तेम एंड कम बैक निकम में कहीं के सारा मूट खराब कर दिया चिट्रा तेरी ही गलतीय सब तेरी वचे से हुआ है कोई भी कॉल करता है तो हाइं हलो ऐसा कहते हैं क्या उस रासकल उसने क्या नहीं कहा मैं आट्रिस नहीं बनूगी ऐसा कह रहा था कुद को समझता क्या है अकर मुझे कहीं मिल दिया ना तो मैं उसकी चटनी कंट्रोल यॉसार चिट्रा अपने घुस्से पर काबू रख या प्रितुम बड़ी सुबे सुबे आ गई नाद हो के आई हो या नहीं लेकिन यार कल तुमने क्या एक्टिंग की थी रात भर मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था अभी तक यह बैटरी चार्ज क्यों नहीं हो यार आकाशवाने भद्रवती इस वक्त रात के ने ने सुबे के ठीक सात बजे हैं होस्ट जो है मेरे साथ है उसका नाम है प्रीतम सुरी नहीं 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 चित्रा चारो तरफ काले बादल जाय हुए बिना प्याज के आँखों से आस उट अपकने की संभावना सरकार का कहना है भारी जगों पे नुक्सान होगा बाल में फसे हुए लोगों को सुरक्षित इस्थान पे पहुचाने के लिए चित्रा जी की पेंट की हुई बोट का इस्तमाल होगा अग्यानी और वैज्यानिकों की गंभीर चर्चा के बाद सब लोगों की जान संपत्ति बचाने के लिए सभी को एक मंद्र का जाप करना है जैबोहानी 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 आकरकार सग्निल अहीं गया चित्रा आज में तुम्हे ऐसी जगे ले जाना जो तुम्हे अभी तक नहीं देखी है 3 3 5 झाल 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 कितनी प्यारी जगे है ना हलकी फुहार पढ़ रही है सूरज के किरने जैसे गाना गा रही हो किसानों के लिए राहत की सांस है फिर भी अज्ञानियों और व्यज्ञानिकों के लिए ये चिंदा का विशय है सबसे बड़ा सवाल ये है सदेन मूड चेंज बात क्या है कशिए रंग भरने का मेरे पापा का सपना कहीं ये सकना सपना बन कर ही ना रह जाने ये सोचकर डर लगता है तुम्हारे साथ रहकर मेरा अध्रस बन ने का कॉन्फिदैंस जिस तरह से बढ़ रहा है ना उसी तरह पब्लिक के सामने परदे पर आने से पहले क्या-क्या मुश्किलें फेस करनी पड़ेंगी यह सोच कर और डर लग रहा है अगर तुम्हें इस बात से इतना डर लग रहा है यह एक्टिंग अगरा छोड़ दो पेंटिंग के पीछे पड़ो उसी पर अपना सारा फोकस करो पें परिशत से बेस्ट पेंटिंग अवार्ड मिला और यह यह स्टेट अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुई थी लेकिन यह सब सिर्फ एक सोच है सिर्फ एक तस्वीर है मेरे मुताबिक इनकी कोई लाइफ नहीं है एक्टिल आर्ट मतलब किसी से कोई रिष्टा ना होते वे ब आपके लिए तालिया बजाती है वो होता है रियल आर्ट जब औरोग्राफ के लिए फोरोग्राफ के लिए लोग आपका इंतिजार करें उसे कहते है रियल अचीवमेंट और मैं तो हमेशा अपने ड्रीम को फॉलो करती हूँ गलत है क्या बोलो तुम भी तो यहां अपना सब्सक्रेइव हैं मतलब मैं तुम्हें इक सिचुएशन दोंगा यह एं रटी है रeडिय कर लिए हुआ ऑझे अ चित्रा, इमेजिन, मैं तुम्हारा डैडी हो, मतलब मिस्टर चंद शेखर हांडे, तुम्हें पेंटिंग करना पसंद नहीं है, तुम सिर्फ एक्ट्रस बननना चाहती हो, अब तुम्हें मिस्टर हांडे को कन्विंस करना है, रडी हो ना, ओके. चंद्रू, इस दुनिया में कौन सबसे ज्यादा खुश है, अगर ये जीज़ बता लगाएंगे, तो शायद सबसे पहले मेरा ही नाम आएगा ना, क्यों पता है, क्योंकि तुम मेरे साथ रहते हो, चंद्रू, तुम्हें एक और बात पता है, मुझे पहली बार मेरी मा नहीं है, ये कप पता चला, जब स्कूल में पेरेंट्सटी पर बुलाया गया था, तब से तुम मेरी मा, बाब, भाई, बहन, चाचा, चाची, मेरी पूरी फैमिली हो, मेरा भी नाम, तुम्हारे अलावा और कोई नहीं है, तुम्हारी सिंद्दगी, मेरी सिंद्दगी, तुम्ह मुझे पसंद नहीं है जिसमें सिंदगी नहीं है तो काम सिर्फ तुम्हारे लिए कर रही हूँ चंदुरू मेरी छोटी सी खोहिश है मैं अच्छी एक्ट्रस बनना चाहती हूँ एक क्यारेक्टर में जान डालना जो मेरे हिसाब से एक रियल आठ है रियल अचीवमेंट है मुझे पेंटिंग करने के बचाए आक्टिंग करने के लिए कहोगे न तो मैं बहुत खुश हो जाऊँगी यह पता है क्योंकि मेरे दिल को वही करना बहुत अच्छा लगता है लेक ये बस एक सपना ही है चंद्रू, तुम्हारी बराबरी में ये कुछ भी नहीं है, और तुम्हारा सपना पूरा करना ही मेरी जिंदगी का मकसद है, बस, मैं बहुत एमोशनल हो गई हूँ न, ठीक है, कम से कम आज तो खाना जंडा होने से पहले खा ले न, अगर तुम इस तर कि एक्टिंग करोगी न, तो ये हांडे ही क्या, उनके पिता जी भी मान जाएंगे, चलो, चलो ते है, मेरा आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा, माइ प्लेज हो, थांक यू, यू मेड माइ दे, कल तुम्हारे ली एक स्पेशल दिन है, हां, पूछो कैसे, कैसे, हांडे कैसे, सर, तुम्हारी आर्ती उतारने वाले है, कहां है, तुम्हारी एमोचनल फोटोग्रफी, कल उनकी गन से गोली ज़रूर निकलेकी, पेंटिंग और एक्टिंग दोनों ही आर्थ है इस दिल को आर्थ नहीं भाता और इस दिमाग को भी लेकिन इसकी वेल्यू क्या है मैं तुम्हें दिखाऊंगा a photograph is like an autograph too जितना जरूरी shot है उतर ही जरूरी उसका graph होता है graph is what's most important here hope this task doesn't disappoint me now who's first negative लगता हंडे इंप्रेस हो गया यार मैंने किछी है सर ओके बाद में बताओं वाव है यह तुरुष का है तो देखे इसको छड़िये सार पहले इस अच्छेटर का फोटो देखे यह वह यह अगला वाला हम अच्छी है अच्छी है नजार यह फोटो यह यह अच्छी है यह फोटो यह यह है अच्छी है यह यह यहाँ कभाई भाई लाश की फोटोस निकलता है लाश की फोटोस क्लिक करता है मैं ऐसे फोटोग्राफ़स को ट्रेन नहीं करता है बाब बेटी मिलकर खेल खेलते हो नहीं छोड़ूगा केसी को भी अब बाबरे इंसान का मजग उड़ाते हुआ शर्म नहीं आती यह द्रिश्का है ना जिसने फोटो निकाली उसे इतनी पड़ी है मेरा क्या होगा इसे भी पढ़ने वाली है द्रुश निकल ले यहां से ओ ओके अधियर इस एक फोटो में कहानी नजर आनी चाहिए एक मैसेज होना चाहिए उसमें दर्द होना चाहिए और खुश्वी होनी थियाली है खुश्वी है दुरुश्श चाहिए वहाँ वाली है शुच्वी अधिया खुश्वी होनी पैटी घर की रोष्णी हो थी है शादी के बाद वो पती के घर को रॉशन करती है वाव परहपस इस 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 अउनली मोमें जो आखो में थोड़ा गम और खुशी दोनों दिता है वेरी गुट वेरी इंप्रेसिव पिक्चर दुश यॉल में लिव जऑचिए स्ट्वरा स गो जब में उम खिले गँची है और श्यूल एक्सब बीचिव ने थे इस एक्समय मिझेटे मुट गउपस यॉपस सर्वाइना नहीं उट्टों भी निंगेटिए गो कमिया स्पोर्गियो, सर इत्ती सोर सिवाराया आपसे मुझे समझ में यहाथ आपको इत्ती सिवात के लिए कोई मारता है कडूस आजबी पेकाराजबी आपको कुडूस कहें आपको भाई बैक देखना हाँ ठीक है यह कल तो पूरा दिन मेरे साथ था तो इसने फोटो कब ली मैंने तो कोई फोटो क्लिक ही नहीं की तो फिर फोटो आई कहां से यह देख नगेटी मैं यह किसे लेकर आया हूँ यह क्यों मैं चंद्रशिकर हंडे मूह क्या देख रहा है बै अभी तक दुख रहा है पता है तुझे अभी तेरे पिछोडे पे ना सूई चुप जाएगी तेरे हाथ में लक्वा मार जाएगा तेरे गाह में सबके सामें तेरी चट्टी उतर जाए अगर मेरे हाथ में सरीय होता ना तो तेरे हाथ पर करके तुझे तंदूर में टॉल देता मैं करम तेल में चैसे राई फड़ फड़ाती है ना वैसे तू भी यहीं फड़ पड़ाएगा कमिदे अगर तू फोटोग्राफी का कीड़ा है तो मैं खटमालू बे फोटोग्राफी तू हमें नहीं पहले खुद सीख तुल ले भे जब काले बादल चाहते है तो बादिश होती है मुर्गी जब कटी तंदूर बनती है उसी तरह तेरे मरने चाहिए हमें खुशी मिलेगी समझा क्या मुस्ती थी काले बोटे है मुझे तो समझ में महीं यह अरहा है मेरे नाम से वह फोटो वह आई कैसे मैंने तो कोई फोटो कीची ने है वोट ये फोटो मैंने खीruck थी ती तू बहुत अच्छा से फोटो लेता इस विश्वास से मैंने बहुत दिवांग लगा कर चूली को उल्लू बनाया और रिल इक्सचेंज कर ली लेकिन कमीने तेरे खाली रिल की बज़े से बेज़े में मुझे मार पड़ी और क्रेडिट तुझे बिल गया और उसकी नसर में पिरा निगे कित्रा अलाड ये सर तुमारी थर्ट ट्रेंणिंग क्लास स्टाइश्टिवेस्टनल एक्टिंग सिचुएशन मैं तुम्हें बताऊंगा उसके हिसाब से एक्टिंग करो अपनी एक्टिंग के जरीए किसी से स्थो रुपय मांग कर लाना होगा तो जाओ और लाओ ऑग चा मुझे मुझे सो रुपय चाहिए थे जागो भाईया ऐसा क्या हुआ है कि वह बाग ने बीटा शाम को प्रेक्टिस पर आजाना थी क्या भाईया यह यह भी कोई एक्टिंग है चलो सो रुपय तो मिल गए अरा चाल डालना पते डाल आस तो बाजी मैं जेतोंगा किसी कि क्या हुआ उन्हें भी पहचान दी हो गया नहीं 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 चाहिए लड़की कौन है यार बहुत ब्यूटिफूल है यार प्लीज सो अरे खेलने यार अबार कि देखाने के चाली हो जाता है चलो हम भाई का मूड बतल गया यार है सो रुपए में चाल घ्री जोंगा है राट animation वहीं दोंगास नहीं भाया बस सो रुपए चाहिए के चाहिए मेरा कच्रा हो जाए बर कहब मेरे को लेकिन भैया मत बोल मेरे भाया सुनते ही न मेरे दिमाग का सरक फोर जाता है वहां.. रहने दिची भाया मैं किसी और से ले लेते हूं किसीुसे लेने के भाता है तुझे जितना पैसा चाहता। और रही हम दूगा तेरे को चल ना छोड दीचे न Хотपा बहया बोलोना भाया मत बॉल बेरे को याद हुआ जाना तरे को छो में देके चाली जा और अज़ा है सबस्टी कर है सर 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 यह सब प्रचाब हरा है या बैः ही रो मैं क्या चीज हु पता नहीं तरेगा साइट देना भे सर, बेचारी लड़की फुला मजाग कर रही थी सर इसलिए जाने दीजिये न हाँ, इना समझने मेरे को हाँ, यह आने के पहले इत बार सूष्टना चाहिए था तेरेको अगर वेरा एक हाथ पढ़ गया ना बेठा लेकिन एक बाट ट्राइ करके देखें क्या स्पाइट करता चाहता है बार दे भाई अगर इसलिए लित पाइब लिए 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 लेखे लिए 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 इंड़ इंड़ में अखिए बारो सबको अब भाग रहे भाग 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 खाग एभगवाण टूट गया Pats, don't get tensed, कल मेरा चन्द दिन है So, पापा से तुम लोगों को किसी तरह की तकलीप ना हो, इसका खयाल मैं रखूँगी I will be there with you Hi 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 क्या क्या हालत कर दी इसकी कितना अच्छा केमरा था ए बगवान चाचा नहरुजी ने आपको दिया था और इन्हों ने इसे चूर-चूर कर दिया आपके जैसे एक बड़ी चड़ी लेकर उस कैमरे से एक फोटो लेने की बहुत इच्छा थी लेकिन अब क्या, ना कैमरा है और ना चड़ी है कैमरा थोड़कर देखिए कैसे खड़े ये निकंबे लोग मुझे गुस्ता आता है तो मैं ऐसे चिलाता हूं हाई हैपी बुर्देड लुकिंग सुपब तुमारे लिए गिफ्ट बहुत बुरा हुआ अंकल जी हाँ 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 यहां तो कुछ अलगी फिल्म चल रही है कहां थी यार तुम्हारा बाप है सर आज आपकी बेटी का बट्टे है ना मुझे याद है केक वगर आण नहीं खिलाएंगे क्या कैमरा तोड़कर केक चाहिए इसे केक काले भाई से कहिके यह जुली अगर कोई नया कैमरा मेरा तूटता तो समझ में भी आता यार एक पुराने कैमरे के लिए इतनी नोटंकी कि क्या जरू रहता है सीधी तरह बोलने से तुम लोग कभी नहीं समझाओगे ताबल बैरल नहीं पड़ेगी अरे अरे गन आ रही है बाई किदर गया शक्तिमान मैं क्या करू वेट मैं हून वेट शक्तिमान वेट मैं हून वेट है चित्रा है वेट बर्थड़े इसमें जो ड्राइंग शीठ है उसे निकालो यह क्या है सिर्फ वाइट शीट यही सोच रही होगी ना जब तुम्हें शीट पे रंग दालोगी ना तब तुम्हें साप्राइज मिलेगा तुम्हें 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 फ्युम्हें जात्राइज झालोगी तुम्हें रहएं बाहँ कर दो कर दो कर दो कर दो कि कर दो का दो कर दो干ाई I'm meant to be together through Sandy I love you Sandy I love you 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 कहा जाता है फीमेल जुगनों ऐसी रोशनी पैदा करती हैं ताकि उनके इंतजार में जो उसका प्रेमी है वो जल्द ही उसके पास आ जाए वैसे हमेशा मेरा एक सवाल रहा है कि बहुत हड़े की दिन लोग कैंडिल क्यों बुझाते हैं लेकिन तुम्हारे बहुत हड़े पर इन जुगनों की तरह तुम भी जग्मागा होगी हुँआ है चित्राओ है प्रिंड न की तुम्हार एप प्रिंड यूर est ऑल्द अर्पने के त्रूल्टय को कि तुम्हार फिरे के अ जान चित्राओं नहीं हम जाने है अ आप चपत्राओं है और एफ और व्य मुआ और जाजा है थाइंक्यू चलो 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 वहां बैठते हैं आओ चित्रा चिर्ण है गाइस होई शी तुम लोगोंने मुझे एंडिट्यूज नहीं कराया यह सेंडी तुम चित्रा को नहीं जानती जला द्यान से चेहरा तो देखो बस थोड़े ही दिनों में चैनल में एड्स में पूस्ट सिच्वेशनल एक्टिंग डिलेवरी सब कुछ इस तरह से करती है कि पब्लिक जो है वह तालिया बजाती रह जाएगी मुझे कितना प्राउड मैसूस होता है पता है मेरी दोस्त फ्यूचर दस्टार दमून तो सन कहलाएगी उसके बाद अगर वह घर से बाहर कदम भी रख फोटोग्राफी बायोग्राफी के चेकर में लोग आतों के पीछे पड़ रहेंगे अगर तुम ऐसा समस्ती होना चित्रा तो तुम्हारे जैसी उल्लू लुल्लू इस दुनिया में कोई भी नहीं है चित्रा मुझे ना थेडर का दस साल का एक्सपियल्स है मैं एक एक्टिंग टीचर हूँ कभी ऐसे कभी वैसे लुंगी डांस लुंगी डांस वो तुम्हारा बाप हांडे जो है ना हम कोई भी फोटो लेते हैं तो गालियां देता है अब उसकी यह बेटी पेंटर है यह एक्टर है उसे पता ही नहीं है तो जन्गल में जाकर आ है आ कि बाए अ मैं भी बोलूगा बाए है जित्रा इंच्छी बात कह रहा हूं तो लोगों ने रहने के लिए कहर दिया और दिया जारू भी दिना उसके लिए मैं तुम्हें एक एक्ट्रस का भी नहीं बोलूँगा तुम लोग तुम लोग मेरा मज़ा गुड़ा रहे हूं ए जुली डबल बैरल गन लेकर आओ हाँ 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 मैं ही बेवकुफ हूँ जो तुम लोगों की बाते मान कर तुम लोगों के पीछे पीछे ऐसे गुमती रही मैं सच में पागल हूँ तुम लोगों ने सिर्फ मुझे धोका नहीं दिया है मेरी फ्रेंशिप के साथ तुम लोगों ने मेरे विश्वास को भी तोड़ कर रख दिया तुम लोग मुझे सिखाओगे तो मुझे चांस मिल जाएगा तुम लो यह दोस्ती भगवान का दिया हुआ बहुत बड़ा तुफ़ा है कि सबको इतनी आसानी से नहीं मिलता और उनकी फिलिंग्स भी जल्दी मन से नहीं मिटती है मेरे बर्दे के दिन तुम लोगों ने मुझे बहुत अच्छा गिफ दिया मानती हूं कि तुम लोगों ने मेरी फिलिंग्स को ठेस पहुंचाई लेकिन कोई भी मेरे कॉन्फिदेंस को कभी नहीं दोड सकता और एक ना एक दिन मैं आक्रस बन कर दिखाऊंगी गुद सब में पी रखी है यार वो मजाग कर रहे थे तुम इतना सीरियस क्यों हो रही हो ओके एक ना एक दिन तुम एक्टरस जरूर बनोगी किसी के एमोशन के साथ खेलने की कोशिश मत करना क्योंकि सब मेरे जैसे नहीं होते हु, हुु, हु, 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 Che sama रिक्की है ना? चित्रा, आरे शूर? यूँआ टॉक टी मी? आम रियली शॉक्ट गन सर्प्राइज. ओ, आउडिशन हो गया लगता है. उस फेमस डारेक्टर ने कौन भी किया होगा. कॉंप्रमाइस भी ना, तरने के लिए काई होगा. हाँ, आपकी बात एक तरह से सही भी है. रिक्की, मुझे आपसे एक हेल्प चाहिए. मुझे चल्दी फेमस होना है, एक एक एक्टरस बनना है. और इसके लिए मैं किसी भी तरह का फोटोशुट करवाने के लिए बिलकुल रेरी हूँ. लेकिं, मैं एक एक्टरस हूँ, और मेरी पर्फोर्मेंस रूव होनी चाहिए. हेचित्र हुआ, इस्टाइख़व, रोजना, व्हादस आप सकतानी हो. उस फेमस कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ तुमारी प्रोफाइल को के किया है. देखो, अगर तुम अभी के अभी हाग होगी तो गली फोटो शूट होगा और पर्सो वर्ल फेमस भी हो जाओगी मैं तुभारे नंबर बर डिटेल और समस कर रहा हूँ, चेक कर लेना और फिर, कैसा चल रहा है, क्या कर रहा है? ओके रिकीब, थेंक यू हलो, चित्रा, क्लाइंट्स एक्दम हैपी है, और सारे फेमस को आर्टिस्ट भी रेडी हो गए हैं, देखो, हम तुम्हारे गाओं के बहुत ही करीब रुके हुए हैं, तो हम तुम्हें अभी लेने आ रहे हैं, हम यहां जा दस मिन में पहुंच आएंगे, चित्रा, जस्ट र ज्यादा अपसेट थी, इसलिए बिना सोचे आपसे बहुत कुछ बोल दिया, बेकिनी फोटो शूट करके उसमें नाम कमाने का तो मेरा बिल्कुल भी इंटेंशन नहीं है, आप किसी और को ढूंड लीजिए, प्लीज, थूड़ना है, दूड़ना है, दूड़ना है, दू पत करना, मुझे पता है, तुम हा रही हो, हां, चित्रा, I'll trust you, आपको कब से कह रहे हूं, समझ पे नहीं आता क्या, I just can't, बार-बार फोन करके मुझे डिस्टब मत कीजिए, चित्रा-चित्रा, पिक मैं कॉल, क्पाइबुना है, इस मासाँ है, प्रेट अ緩विक मैं, जूँभना करके मैं,Gu chickade, आता है, क्याँ है, में ऊता है, यहा रहा है, दूविक मैं अंभ है, वाव, नाइस पेंटिंग, ही, I'm Sandhya, Nickname Sandy, you are Chitra, The Super Painter, नाइस, आपको यहां का पता इसने दिया, हम दिल का राज जाने वाले लोग है, इसमें घर का पता ढूरना कौन सी बड़ी बात है, खेर, आपका बॉइफ्रेंड कैसा है, मेरा बॉइफ्रेंड, उस दिन पार्टी में मैं शायद कुछ ज्यादा ही बोल गई थी, तकली से सोच रही हो, प्लीज, सपने में भी हमारे रिलेशन्शिप को उस अंगल से कभी कंपेर मत करना, बेबी, इस बियोंड एनी रिलेशन्शिप फो मी, इसका मतलब आपका दुरुष के साथ लव, मैं बेसिकली टेली से हूँ, बहुत ही कम उम्र में मैंने अपनी मम्मी से अट्राक्ट होने लगी, 2012 में मैं एक टॉप मॉडल बनी, पैसा, नाम, हर चीज के साथ साथ भगवान ने मुझे कैंसर नाम का एक बॉइफ्रेंड भी दे दिया, मेरे सारे फ्रेंज, वेल विशर्ज ने सिंपती जरूर दी, पर कोई भी साथ रहकर, कॉन्फिडेंस नह बॉइफ्रेंड बॉइफ्रेंड कहकर हमारे इस रिष्टे को गाली मत दो चितरा, दुरुष, इस एवरीथिंग फो मी, एवरीथिंग, बट एक बात तो सच है, मैं भी अब्जर्व करती आ रही हूँ, जब से मैं यहां आई हूँ, दुरुष, कीप स्टॉकिंग अबाउ आई हूँ, आई हूँ, आई हूँ, आई हूँ, आई हूँ, आज हम अपने घर जा रहे हैं, कब तक प्यार को अपने दिल में दबा के तरपता रहेगा, आज तो से अपने दिल की बात बोल दे, क्या बोलू मैं, बताना क्या बोलू मैं, हमारे गुरू, जिन्नोंने हम पे रखरोसा किया, उनी की मैं, उनी की बेटी मैं भगाके लेके जा रहा हूँ, और उसने बिना कुछ भी सोचे समझे, हमें अपना अर्टिंग घर मान लिया, सच में या, चित्रा ने हमें बहुत इ उसे दूर जाना पड़ेगा, छोड़ना यार, मैं उसके बगएर रह लूँगा। तुम किसी तरह ऐसे ही रह लोगे, लेकिन मैं इस तरह कभी नहीं रह पाऊंगी, फर्स टाइम तुमने बस्टॉप पर जो प्रांक किया था ना, वो मुझे बहुत पसंद आया था, बात में आईटी के बारे में जब कहा था, तब तुम्हारी स्पीच अच्छी लगी, आइन तब तुम्हारी टेरिंग पसंद आई, जिसके अंदर इतनी सारे गोण है, इतनी टेरिंग है, हर एक बात है, उसे कौन पसंद नहीं करेगा भला, इस चित्रा को पहली बार अगर कोई लड़का पसंद आया है, तो वो तुम हो, चित्रा, सुपब, पॉफेक्ट, आज मैं पूरे कॉन्फिदेंस से कह सकता हूं, तुम्हे एक ना एक दिन ग्रेट एक्रेस जरूर बनोगी, अरे देखना यार, चित्रा किस तरह से सीन में इन्वाल्व होगी, अरे यार, तुम्हारी एक्टिंग देखके मैं डंग रह गय आप जीत गया भाई, दस साल का experience, आखिरकार रंग लाया, सुपब, I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy, आज मैं इतना खुश हो ना, कि तुम्हें को घर पहुचके मैं पार्टी दूँगा, ओके, चित्रा, तुम यहां क्या कहने आई कि मैं जानता हूं, हमने तुम्हें जो भी टॉचर किय जानता है, उसके लिए sorry, और मैंने जो तुम्हारा दिल दुखाया है, उसके लिए I'm sorry, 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 भाई चित्रा, जित्रा मैडम, कॉल कर दी रहिएगा, और जब भी कभी शेहर आईएगा, तो मिलिएगा, नेक्स्ट टाइम मिलने पे, आटोग्राफ दे दीजेगा, चलता हुचित्रा, बाई! प्प्षोन आइएएवर की अधँ कर दानाods? दोज दोो दो कर दो GIS दोजो दो देना होुचित्रा समया मित्रा चीत्या कर चोराफ प्यार्या तुम्हारे लिए मेरा केतना पैसा लग गया और तोम इसके लिए आब चोड़ा मुझे चल कर दो अच्छुन्हुटब आयुक? एए! हुए! हेह! ऑलिए में घर्णाओंने जुए जुए लुए थानए से खुए जुए ठाए लुए जुए वो, मैं, दुरूश, वो… चल, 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 ते. हुआ. दिये के फ़रफ़ाने के मतलब सिर्फ तेल का खतम होना नहीं होता यार हवा भी हो सकती है है एए मन में कुछ और चेरे पे कुछ और ऐसा मत कर यार माना कि हमारा खून का रिष्टा नहीं है लेकिन एक दूसरे के लिए खून बहा सकते हैं पताना यार क्या बात यार दिल से निकाल दे यार मैं तुझे इस तरह से देख नहीं परा रहा है बताने का जीत हो और कैसे बता हूँ समझ में नहीं आ रहा है लेकिन मैं कोशिश करोंगा कि उस दिन तूटा हुआ क्यामरा रेपियर करके हांडे के घर जब मैं रखने गया था कि एक अच्छे फोटोग्राफर की आंके अंधिर में भी सब कुछ देख लेती अंदर आजाओ कम आन क्या में अफ देख विर्णा यह जाओ आजाओ मेरी पत्नी और मेरी बेंती अपत्नी और मेरी बीटीं मेरे इस प्राइविट एरिय में अगर कोई स्ट्रेंजर आया तो वो है यू माई दियर बॉइ थांक यू सर दस बजे कॉफी चाय पूछने के आदत नहीं है मेरी हम यू मैं आफ तो बेर विदिट वान मिनेट अब तो यू मुझे आदत नहीं है यू सर गट वेरी जो एक गट वेरी गट एक वर्ण पें वाला आदमी नहीं हूं यू नहीं थाइगो घटनर के बगार ऐसे संबडी फो ट्रिंक्स विलाव और भेन इन हिम तुम लोग जो फोटोस खेंशते थे, वो मैं दस्विन में भेंग दिता था, बहुत चिलाता भी था, राइट? I'm really so sorry, on contrary, I'll show you something. Here we go, these are the photographs clicked by you. You recognize them? Hmm, now do me a favor, can you just help me with that box over there, please? Sure sir. I'm sorry, I say, pakodotum. Here they are, long. ये फोटोस है न, मैंने तुम्हारी उम्र में ही ली थी, hmm? Wow, can you see them? ये भी उसी दौरान ली गई है. This, this is yours. Wow, can you see some similarity in this? Hmm? We both think alike. Hmm, hmm. Hmm, how about this? This is yours. Hmm? This is mine. Check this out. Hmm, hmm. Hmm, hmm. Give, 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 give. Give it to me. Give it. Hmm, hmm, hmm. What I really like about you is that तुम्हारी लगण, तुम्हारा इंट्रेस्ट और कामके प्रति जुनून, मुझे ये सब बहाग पसंद है. Wait a moment. Thank you, sir. These are the three experience letters you came looking for Hmm? Drush. Hmm, Drush and दुनिया को गर्व से बताओ. Chandrasekar Hanri हमारे गुरू है. We are trained under him. I want to give you something else. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm. You know, ये मेरे गुरू ने मेरे काम से खुश होकर मुझे दिया था. अब तुम्हारा गुरू, मैं चंद्शेकर Hanri, तुम्हारे काम से खुश होकर, अब ये तुम्हें दे रहा हूँ. Have it. Keep it. All the very best. Wow. Enjoy your life. Oh God. Sir. Sir, sir, मुझे बहुत हुशी हो रही है, sir. मैं चलता हूँ, sir. Sir, मुझे से कंट्रोल नहीं हो रहा है, sir. जोर-जोर से चिलाने का मन कर रहा है. सर्च कहारा हूँ, sir. Sir, thank you, sir. Thank you so much, sir. Yes. Drush. One minute. Come back. Please be seated. Drush. अगर तुम्हे लगता है कि गुरू होने के दाते मैंने अपना फर्ज निभाया है, तो एक आम आदमी की आइसियत से मैं तुमसे कुछ मांगना चाहता हूँ. हूँ, दोगे ना? Sir, ये आप क्या कहने है, sir? मेरी एक बात समझने की कोशिश करो. 20 साल पहले, जब मैं सिर्फ चन्शिकर था, तब फेम नाम के ताज की तलाश में, भुड़करफी नाम का हत्यार लेकर जंगल, परवत, रगिस्तान, और कहीं बटका. उसके बदले में मुझे क्या मिला? चार अवार्ड्स, 40 आर्टिकल्स, और चार हजार तालियां, बस. मेरी भी एक फेमली है, मेरी भी बच्चे थे, मेरी भी एक लाइफ थी, ये सब कुछ भूरकर. मैं कहीं दूर चला गया था, अपना नाम बनाने के लिए. मैंने अपनी पुरी जिंदगी, पुरी जिंदगी गवा दी. परिशान हो कर, मेरी भी ने दम तोड़ दिया, और मेरी चित्रा, शिस ओनली वन पैरेंट, सिंगल पैरेंट. शी डजन्ट है मादर, उस वक्त मेरी जो बच्ची, मा, मा, ऐसे फुकारती रहती थी, उसकी वो आवाज आज भी मेरे कान में गुंचती है, दुरुष, जित्रा में सांसे हैं, दुरुष, उसने जब आकर उससे कहा कि तुम लोग की हेल्प करनें, तो आइट सेड, आइड नहीं है, तो अघ् nehme, तो आइड पेसी रो Community देघे, परिवा और दिया ये, अदेड लृष, छित्रा की दीच के लिख ही है, छित्रा की लाइब के लाइब करनें, प्रिसे एफोतों नहीं स्हिघ яв finding है, एट डृफोती है, और देज ज़ते बहु दुलेतने हैं, तो दियना में जो है ऐसे बहुत सी चीज़े हैं जो अनेक्सपेक्टेड होती हैं क्योंकि वो हमारे हाथ में नहीं होती नो चांस दोंट इवन ड्रीम अवाउठा द्रश प्लीज एक बेटी कबाप होने के नाते मैं तुमसे हाँ जोड़कर भीक मांग रहा हूँ बगवान के लिए मेरी बेटी को छोड़ दो प्लीज प्लीज मेरी चित्रा को मुझे देग प्लीज प्लीज द्रश, प्लीज भीक मेरी में जाता हूँ जाता हूँ प्लीज, लेट में क्लिक्ट. या, शॉर्ष. अर्यों रेड़ी? ओके, यह वी गो. यह वी गो, दुरुष. वन वो, वन वो, वन वो. थेंक्यू दुरुष. थेंक्यू. थेंक्स. सिर्चित्रा के बारे में कुछ ऐसा है, जो आपको जानना चाहिए, यह देखिए. जंदुरु, मेरी एक छोटी सी खौहिश है. मैं अच्छी एक्ट्रिस बनना चाहती हूँ. मेरे हिसाब से वही रियल आठ है, रियल अचीवमेंट है. मुझे पेंटिंग करने के बजाए, आटिंग करने के लिए कहो के न, तो मैं बहुत कुछ हो जाओंगी. क्यों पता है? क्योंकि मेरे दिल को वही करना अच्छा लगता है. क्योंकि मेरे दिल कंग्गते हैं, वही रिँ'll मैं करने कर curvature रिए। च्छाज़ को वह बा hakkा है. झाल, भ城 transparentեób कर रिंग को भबा़ार्णाश को रिंग. थाल, चाल, वही करी रिंग puckता है? क्योंकि मेरे रिंगं कर वही कर दोकिता सहांटा हूँ, ओगता है? झाल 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 कि यह उन लोगों के फुट्प्रिंट्स हैं जो मेरे दिल के बहुत करीब रहे हैं कि यह जो मेरे लाइफ की मेरे लाइफ की वेलीडिटी बस तू मंस है और एक महिने बाद मुझे कंप्लीट बैड्रेस्ट करने को कहा है एक नएक दिन सभी को एक एक करके इस दुनिया से जाना ही है यार फिल्हाल मेरा टाइम पूरा हो गया इसलिए आप जड़ा इस बहती हुए गंगा को रोकेंगी प्लीज रोना बंद करो चित्रा और मेरी एक मदद करो वीच हेलो अलो के सर मेंदू बड़ा में छेद नहीं है माफ कीजिये सर तोंट परी सर पांच मिनिट दीजे मैं सेफ ठीक कर दूंगा पक्का सर ओके सर नेक्स्ट मन्त आपके भाई की बेटी की शादी है ना मुझे पता है सर फूल सर फूल टेक केर करूंगा सर ओके सर थैंक्यू थैंक्यू आज के चमकता हुआ सितारा चित्रा जी कैसी है बेडम फुल बीजी है ना फिल्मों और पोस्टर में दिखाई पढ़ने वाली स्टार का आज सामने से दफसन कर रहे है इस मुकाम पर आपकी वज़े से ही पाँची है गुरू जी या या वो सब ठीक है वो लेकिन मैंने जो एक आख से हासुगिरा के इमोशन करना सिखाया दाना वो थोड़ा इंप्रूव होना चाहिए था मुझे एसा लगता है ठीक है ठीक है वो बात में सीखूंगी पाट्स वैसे अब तुम करते क्या हो आया मैं इवेंट मेनेजर ना हूँ ए नेगेटिव तुम क्या कर रहे हो मैं दियू सूपा टैंस सूपा एक्टिं सूपा मैं स्पेशल स्कूल में टीचर बन गया हूँ अपने नेगेटिव को पॉजिटिव करके जो बच्चे बोल नहीं पाते उनके लिए नहीं भाशा ढूंड कर उन्हें पढ़ाता हूँ है वो कहा है अभी वो हमारे साथ नहीं है अरे हां द्रुष कहा है उससे फोन पर भी कभी बात नहीं हो पाई शूट में बिजी होने की वज़े से कभी मिलने भी नहीं जा पाई इस ओल्मोस बिन त्री यर्ज तब से मुलाकात नहीं हुए द्रिश वैसे वो है तो मगर ना के बराबर ए पॉसिटिव बात करो मैं और उसे मिलना चाहती हूं उसकी पास लीजो ना प्लीज चलो नेगेटीव यार तुझे पता है ना सब कुछ जानते हुए भी तूसे क्यों लेके जा रहा है यारि बस करो नेगेटीव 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 खुद पर दूसरों पर यहां तक कि किस्मत भी भरोसा ना होने से आज तक मैं नेगेटिव की तरह ही सोचता रहा लेकिन आप फर्स्ट टाइम मेरे मन में आज द्रिश के लिए पॉजिटिव फिलिंग्स आई है मुझे भरोसा है कि वो जरूर ठीक हो जाएगा लगता है तुम लोग मुझसे जरूर कुछ हे पा रहे हो तरुष ठीक तो है ना चित्रा ऐसा कुछ नहीं है बस नेगेटिव थोड़ा सा इमोशनल हो गया है डॉंट नहीं मैं इमोशनल नहीं हो रहा हूं बलकि तुम लोग इसके एमोशनल के साथ खेल रहे हो चित्रा नेगेटिव ना प्रैंक कर रहा है फिल्पों पे चांस मिले प्लीज मुझे द्रश के पास ले चलो प्लीज चलो चित्रा चलो चित्रा चित्रा कि देख रही हो ना चित्रा कि देखो कि कंफ्योश मत हो ना यह नहीं तुमारा घर है और नहीं तुमारे डैट का बनाया हुआ यह हमारे द्रिश का घर है वो तुमसे बहुत प्यार करता है तुम्हें रोज याद करता है तुम्हारी पूजा करता है चित्रा वहां देखो यंग हंटर के नाम से इंटर्नेशनल फोटोगरफी आवाड मिला है और इसका श्रिय दिक्रीट फोटोग्राफर चंड्रेकर हांडे को जाता है उन्होने कहा था कि जिन्हें फोटोग्राफी का पैशन होता है जिंदगी में फोटो क्लिक करने के अलावा और कुछ भी नहीं कर सकते, द्रिश को सर्टिफिकट दे कर, गुरु दक्षडा के नाम पर, उन्होंने द्रिश से तुम्हें ये मांग लिया, वह मैशा, अपने यादगार के लिए, तुम्हें बिना बताए, तुम्हारे पीछे पीछे जाता था, तुम्हारी फोटो खिषता था, और उन्हें यहां सजाता था, वो तुम्हारे यादों के सारे ही, किसी तरह जी रहा है, वह अंडे सर को क्या मालूं था, कि द्रिश को फ तुम लोग उसी दिन बस स्टेंड के पास मिले थे वो वहीं होगा करोप्र एंड कर दो कर दो प्राश्श कर दोड़ुभ। रजिए प्राश्श अत्रॉष्ष्ट दीहाओ दीहाओ क्वश्ट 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 जो बढ़Baby ज बया हुए छोली выглядитत जबंगे लेखिस बी को भ wider o ले लेह, हम आ और बाल goofy हा हुए ज आब टूर बुंगेáfic संपक र fällt म Senior कि आहिःए हो everybody किमनास भ greater टिर्तोOR कर्पड़ किकर हो अ सिगतर कर दो पनाती जर को बालाग कर भी मारे हो ले इखर लेखिझे हो कंदा कि एंग कि नहीं कि एंगा हैं कि एंग भाज़ एंग जब में आए एंग में एंग कि एंग उनका एक्सिदेंट हो गया, वो दुनों मर गये क्या, सैड्न एंडिंग है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, अच्छी कहानी है, मैंने ऐसा कहा क्या, तो फिर हैपी एंडिंग है क्या, दुनों खुश हुए, एक दूसरे से फिर से मिल गये क्या, मैंने ये भी तो नहीं कहा, तो फिर हुआ क्या सर जी, वैसे तुम्हारी एक फिल्म की शूटिंग चल रही है न, उसका हीरो कौन है, अरे उसकी जात का उसे कुरोन हो जाए उसे छोड़िये, आप क्लाइमेक्स बताईए न, सर, उस फिल्म की हिरोईन कौन है, मेरी नानी हिरो स्विच कहा है, कितना अंधेरा हो गया इधर, यह ठीक है, अगुरू, जरा पर्दा भी गिरा दो ना, अच्छा ठीक है, सारे का मुझसे ही करवा लीजिए, यह वही दोनों है, द्रिश और चित्रा, कौमा पेशित, तो आप कहना चाहते हैं, कि यह एक रियल स्टोरी है, ऐसा कुछ नहीं है, अगर कहानी समझोगे, तो कहानी है, रियल मानोगे, तो रियल है, चित्रा के पिता, चंद्रशेकर हांडे, असल में है, यह दूसरे से प्यार करते हैं, यह सच है, और यह कोमा में है, यह भी सच है सालूशन देने के बजाए कंफ्यूजन क्रियाट करके माइंड में पुरा पलूशन भर दिया आपने मैं और चंद्रशेकार हंडे दोनों फ्रेंड हैं चित्रा और उसके बॉइफ्रेंड द्रश का एक दिन अचानक एकसिडन्ट हो गया दिमाद पर चोट लगने से वहां पर ब्लेट क्लॉट हो गया अब दोनों पी त्री कोमा स्टेज में हैं बड़े बड़े डॉक्टरों ने भी कुछ नहीं हो सकता बोलकर हार मालिया लेकिन लेकिन क्या मैं उस दिन से लेकर आज तक रोज यहां आता रहता हूं और फिर इस माइक में बोल कर रोज मैं द्रिश को द्रिश से इंटर्डूस कराता रहता हूं और चित्रा को चित्रा से इंटर्डूस कराता हूं इन दोनों को एक अच्छी लवी स्टोरी सुनाते हुए जब भी उन दोनों में लब एक्ष्पेस करने का टाइम आता है, मैं कहानी सोना न, बंद कर देता हूँ मैंने पहले ही कहा था न, it's a never ending love story है ऐसा करने से फायदा क्या होगा सर? हम आज एक हो जाएंगे हम कल एक हो जाएंगे अब हम एक हो जाएंगे ऐसी उनमें आज जगा कर इतने सालों से अब तक उन्हें जिन्दा रख पाया क्या हुआ, क्या हुआ, ऐसे क्यों हस रहे हो? भागवान कहलाने वाले डॉक्टरों ने सिर्फ दो दिन का टाइम दिया था ऐसे मेरी कहानी सुनकर यह अब तक जिन्दा है तो यो नॉ डैट अब उसे जिन्दा रखना कौन सी बड़ी बात है आप कितने महान रिजेंडरी डिरेक्टर है हिस्ट्री क्रियट करने वाले एक्सपीरियंस डिरेक्टर हैं आप मेरे हिसाब से इन्हें कोमा से बाहर निकालना ही रियल चलेंज है ये ना सिर्फ कहानी नहीं है दो प्रोईमियों के जिंदगी का सफर है अगर थोड़ी सी भी गडबड हुई तो दोनों की जाने जा सकती है माइंड इट वैसी यहां अमरीट पिकर कौन आया है सर यहम देओ के विजा भेजते ही एक नएक दिन फ्लाइट पकड़के सबको जाना है नॉंसेंस तुम यंग स्टर ऐसे ही होते हो डबल मेनिंग डियालोक्स वाले बिना सीन्स के क्लाइमेक्स सिंदगी में सीरियसनेस नाम की चीज ही नहीं इसलिए फिल्मों में कभी सीरियसनेस नजर आया ही नहीं हमारा छोड़िये सैर उस जमाने में आप लोग कोई नौवेल चूज करते थे किसी सूपरिस्टार को पकड़के हीरो बना के फिल्म बनाते थे ना कोई क्रियेटिविटी और ना कोई कॉई कॉमपटिशन क्यार वो सब चोड़िये अब मैं एक रियालिट्री रिस्क लेने के लिए तयान हूँ क्या आप मुझे चांस ले सकते हैं क्या बोलिये बोलिये आपके पास जवाब नहीं है ना तो चलिये सिख्के से पूछ लेते हैं फाल नोगा चैनल चैनल नजा पेड़ेंस अजगा में दोर्ट धुम लोगों से बात कर रहा हूं एक दिन रास्ते में तुम लोगों का एक्किडेंट हुआ और तुम दोनों से और कॉमा में चलेगा इतने दिनों से बिस्तर पैसे पड़े रहने के वज़ाए बेटर यह है कि तुम दोनों मर जाते हैं, ठेका न? अगर तुम दोनों मर गए तो तुम दोनों के क्रिया करम का खर्टा सब कुछ मैं देखूंगे अपने माबाप के लिए, अपने चार दोस्तों के लिए या फिर रोज आकर कहानी सुनाने वाले भगवान सर के लिए भी उठने की ज़रूरत नहीं है अगर तुम दोनों का प्यार सच्चा है, उसमें दाकत है, दूसरे के लिए फिक्र है, तो उठो, चलो, come on, come on यह, रियालिटी का पवार त्रिश, त्रिश, चित्रा, तुमसे मिलने बस टेंड के पास आई, इतने तिनों बाद, एक दूसरे से दिल की बात करने का टाइम आ चुका है, यह मौका हांस से जाने मत दो, तुम दोनों अपने प्यार का इसहार करो प्यार का इस सफर में प्यार का इसहार करना आखरी कादम नहीं है दो कतम आगे एक खुबसूरत जिंदकी भी है, वो जिंदकी चीनी है, उसे महसूस करनी है, इसलिए उट भी जाओ हब अब कंदी हाए, कि इंदकी तुम दोनों का शादी करना साथ फ्यारे लेना अभी उतना जरूरी नहीं है अभी जरूरी यह कि तुम दोनों अपने कदम आगे बढ़ाओ लिख पुर्चा ट्रुश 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 सच में मैं आज बहुत खोश हूँ मेरे फिल्मों के राइट मैं तुमें ही दूँगा कहानी मेरी होगी और डारेक्ट तुम करोगे अधिक्यू सर थैंक्यू थैंक्यू आपको बहुत बहुत शुक्रिया सर इस फिल्म के डालाग मैं लिखने वाला हूं सर ऐसे मुझे तीन चार अवर्ड थोड़ी मिलें सर डॉक्टर वार्ड नमर नाइन के कोमा पेशेंट को होश आया है स्टोरी, स्क्रीन प्लेए स्टोरी, स्क्रीन प्लेए